बिस्मिल्लाइराप्ष अवर्रीम असलाम आलेकूम देयर स्टूरेंट आज हम नेक्सराइब 6.4 का कोश्चन नंबर 14 करना है कोश्चन नंबर 14 देखें लेकिए थे सम फ्री नंबर्स the sum of three numbers numbers in an AP in an arithmetic progression is 24 and their product and their product is 440 find the numbers find the numbers the sum of three numbers in an arithmetic progression is 24 and their product is 440 find the numbers we have three numbers which are sum of three numbers which are in arithmetic progression and if they are sum of three numbers then the answer is only 4 and if they take the product then the answer is 440 so we will find the numbers find out so we don't know that they are in arithmetic progression so if they are in arithmetic progression we have three numbers and we have three numbers in arithmetic progression in arithmetic progression which numbers are in arithmetic progression if we have a number then we add the number then the next number will be so if we have to find out so if we have to find the first number to find out then we will minus the number and then the first number will come so in this way we have to find three numbers which are in arithmetic progression now we have to find the number now we have to find the number which is the number of numbers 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 ठीक है एक एक वेल्यू आ गई अब हमें चाहिए डी की वेल्यू ए और डी की वेल्यू आ जाएगी हम यहां बढ़ा कर देंगे हमारे पास रिकॉयर्ड नंबर आ जाएगे ठीक है अब डीकी वेल्यू निकालने के लिए हमें एक और कंडिशन दीगी है कि देर प्रॉडट्ट जो है वो किसके एकवल है 440 के एकवल है तो हम इनका प्रॉड़क लें लेते हैं इनका प्रॉड़क्त आपके पास आएगा ए माइनस डी ए और फिर a प्लैस बी इकवल्स टो 440 ठीक है उसके बाद देखिए हमारे पास एक ही वल्यूो आ चुकी है अब एक ह यह लिए हम यहां पर पुट कर देते हैं 8-D 8 और 8 प्लस D इक्वल्स टू 440 आगे देखें आगे हमेरे पास यह 8 आ रहा है 8 को आप बोट साइड डिवाइड कर दें और यह आपके पास इन दोनों को मल्टिप्लाइड करेंगे तो यह बन जाएगा 64-D सब्सक्राइड को बोट साइड डिवाइड कर दें तो यह आपके पास आजाएगा 440 डिवाइड बाइड बाइट इक्वल्स टू 55 ठीक हो गया उसके बाद हमें D की वैली हो चाहिए ठीक है तो D को इसे साइड पे रहने दे डिवाइड को और 55 उस साइड पर जाके मतलब दी D स्केर की वैल्यू आएगी 9 और फिर D की वैल्यू आजाएगी 2 विच प्लस माइगस 3 ठीक है अब डिफ्रेंस की हमारे पास दो वैल्यू आ चुकी है और A हमारे पास क्या था 8 ठीक हो गया तो अब हम यह दोनों वैल्यू एक दफाह हम पुछ कर लेते हैं पुछ A equals to 8 और फिर D equals to positive 3 यह दो वैल्यूस हम पुछ करते हैं इस अपने टाम्स में तो हमारे पास वो numbers आ जाएंगे हैं जी पुछ करें तो हमारे पास यह 8 minus 3 फिर 8 फिर 8 प्लास 3 आएगा 8 minus 3 equals to 5 8 और फिर यहां से यह आजाएगा 11 ठीक हैं तो हमारे पास यह required numbers हैं अब एक दफाह में positive 3 लिया डिये को अब हम negative 3 लेंगे एको 8 ही लेंगे put a equals to 8 और d equals to negative 3 अगेन आप इन टाम्स में put करें 8 minus d minus d means plus का 3 हो जाएगा और फिर 8 और फिर a plus d 8 minus 3 11 8 और इसके बाद आपके पास यह आएगा 5 अब देखें numbers में आपके पास कोई numbers numbers ठीक हो गया ओके बटा आज के लिए इतना ही इंशाला नेक्स टाम करेंगे अला आपस